अमेरीकी रौस्षुपती डोनाल ट्रम्प अपनी पहली भारत यात्रा के पहले हिस्से के तहर एहमदाबाद के सावरमती आश्रम पहुंचे यहाँ पीम नरेंद्र मोदी ने उनका शानदार स्वागत किया और उन्हें आश्रम से जुड़ी चीजे भी बताई सबसे पहले पीम मोदी ने मेलाने और ट्रम्प के जूते उतरवाए और महात्मा गांदी के चितर पर माल्यारपन किया इसके बाद उन्हें सावरमती आश्रम के अन्य चीजे भी दिखाई लेकिन ट्रम्प की यह तस्वीर देख कर आपचंभित हो जाएंगे जब पीम मोदी ट्रम्प को चर्खा दिखाने ले गए और उनसे चर्खा चलाने को कहा तो देखे मेलाने और ट्रम्प चर्खा नहीं चला पाए तब हिमा मोदी ने उनकी मदद के लिए साबरमती आश्रम से चर्खा चलाने के लिए एक महिला को बुलाया जिनों ने आकर चर्खा चलाया और ट्रम्प और मैलानिय को बताया किस तरह से चर्खी को चलाया जाता है फिर देखे मैलानिय ट्रम्प किस तरह से चर्खा चलाने ल देखे किस तरह से स्लैप पर बैठ कर भी सुकून ले रहे हैं। फिर पीम मोदी ने उन्हें गांदीची के तीन बंदरों से भी अवगत कराया और उनके बारे में पूरी चानकारी दी। तो आपको इस तस्वीरे कैसे लगी आप भी इस पर अपनी राय दीजेगा। साथ इस वीडियो को लाइक कीजेगा, शेयर कीजेगा और आपके अपने चैनल हेडलाइन सिंध्या को भी सब्सक्राइब कीजेगा।